Hello SPS Astrology lovers, this is Shankar Pratap Singh and you are watching SPS Astrology. और जैसा आप लोग जानते हैं कि अब मैं शिमला से वापस आ चुका हूं और आज मैं अपने स्टूडियो में हूं और आज मैं आपको बताऊंगा कि आपके birth chart के 11th हाउस में अगर कोई प्लेनेट अपने ओन साइन में होता है या अच्छी पोजीशन में होता है तो उसके बाद भी लॉस क्यों होता है। और जैसे हम जानते हैं 11th हाउस का संबंध है होप्स एंड विशेस से और आपके गेन से, जो आप गेन करते हो, जो आप अर्न करते हो। और 11th हाउस का लॉर्ड अगर 11th हाउस में ही है और उसकी दशा चल रही है, लेकिन फिर भी कर्जा हो रहा है, फिर भी परेशानी खत्म नहीं हो रही है, फिर भी घाटे पे घाटा हो रहा है, तो उसकी वजह क्या है? कैसे हम ये समझ सकते हैं कि 11th हाउस का लॉर्ड हमें क्यों नुकसान दे रहा है और उसके पीछे का कारण क्या है? उसके पीछे का कारण है आपका moon. जी हाँ, इसलिए बोला जाता है कि चंद्र कुंडली जो है उसकी इंपॉर्टेंस बहुत ज्यादा है और चंद्र को जरूर देखना चाहिए birth chart में। अगर आप चंद्र को नहीं देख रहे हैं, moon को नहीं देख रहे हैं और प्रेडिक्शन कर रहे हैं और समझने की कोशिश कर रहे हैं तो सब कुछ गलत कर रहे हैं। तो चलते हैं बोर्ड की तरफ, बट उससे पहले एक सिप तो बनती है। हम्म, क्या बात है। तो ये है आपका 11th हाउस। 11th हाउस में jupiter की प्लेसमेंट होती है। jupiter मान लेते हैं कि अपने ओन साइन में है, jupiter यहां पर अपने ओन साइन में है, jupiter की दशा चल रही है, राइट। jupiter की दशा चल रही है और jupiter को अगर हम अपने लगन से देखते हैं तो लगन का jupiter एनिमी बन जाता है। यानी एक्वेरियस एसेंडेंट में jupiter हालांकि 11th हाउस का लॉर्ड होता है और सेकंड हाउस का लॉर्ड होता है, यहाँ 12 नंबर आता है सेकंड हाउस, इसका लॉर्ड भी jupiter हुआ, इसका लॉर्ड भी jupiter हुआ। jupiter अपने ओन साइन में है, jupiter की दशा चल रही है, लेकिन आपका जो लगन है वो इसका फ्रेंड नहीं है और jupiter कुंभ लगन वालों के लिए मारकेश होता है, क्योंकि सेकंड हाउस का लॉर्ड होता है और दूसरा 11th हाउस का लॉर्ड होता है और जो 11th हाउस है वो सिक्स्थ हाउस से सिक्स्थ अवे है। चलो कोई बात नहीं, jupiter की दशा भी चल रही है तो इस दशा में तो गेन होना चाहिए। गेन क्यों नहीं हो रहा है? गेन इसलिए नहीं हो रहा है कि आपका moon यहां पर प्लेस्ड है। moon से ट्वेल्थ अवे आपका jupiter है, हालांकि अपने ओन साइन में है, फिर भी गेन नहीं हो रहा है। या moon की प्लेसमेंट आपके फोर्थ हाउस में है, फोर्थ हाउस से jupiter जो है वो एट्थ अवे है, राइट? एट्थ अवे यानी चेंजेस, ट्रांसफॉर्मेशन। यह moon की प्लेसमेंट आपके सिक्स्थ हाउस में है। सिक्स्थ हाउस में अगर moon होगा तो इलेवेंथ हाउस जो है वो सिक्स्थ हाउस से सिक्स्थ अवे होगा। तो समझने वाली बात यह है कि दशा तो बहुत अच्छी चल रही है, लेकिन गेन क्यों नहीं हो रहा है? गेन इसलिए नहीं हो रहा है, एक तो ये आपके लगन का फ्रेंड नहीं है, यानी कुंभ लगन वालों के लिए jupiter जो है वो मार्केश होता है। तो जब मार्केश की दशा चलती है और मार्केश अगर moon से ट्वेल्थ अवे हो, एट्थ अवे हो या सिक्स्थ अवे हो, तो बेनिफिट की जगह आपको लॉस होता है। इस तरीके से आप बहुत सारी चीजों को समझ सकते हैं अपने birth chart में कि फोर्थ हाउस का लॉर्ड फोर्थ हाउस में ही है, लेकिन लगन के हिसाब से फोर्थ हाउस जो है वो आपका एनिमी है, राइट? मतलब लगन और आपका फोर्थ हाउस दोनों आपस में फ्रेंड नहीं है। फोर्थ हाउस के लॉर्ड की दशा चल रही है और फोर्थ हाउस जो है वो moon से ट्वेल्थ अवे है, यानी moon की प्लेसमेंट अगर यहां पर होती है, या फोर्थ हाउस से moon अगर सिक्स्थ अवे होता है, moon की प्लेसमेंट अगर यहां पर होती है, अगर हम moon से चेक करते हैं तो फोर्थ हाउस जो है आपका एट्थ अवे आ गया। या moon की प्लेसमेंट यहां पर होती है, यहां पर आपका moon प्लेस्ड है, फोर्थ हाउस के लॉर्ड की दशा चल रही है। अब फोर्थ हाउस का लॉर्ड कौन हो सकता है देखते हैं। अगर हम यहां पर चार नंबर डालते हैं तो लगन का फ्रेंड हो गया। अगर यहां पर हम तीन नंबर डालते हैं तो दो, एक, बारह। हाँ, अगर पाइसिस एसेंडेंट है आपका तो पाइसिस एसेंडेंट वालों के लिए जेमिनाई जो साइन है वो यहां पर आएगा, थ्री नंबर यहां पर आएगा। इसका लॉर्ड है mercury, mercury अपने ऑन साइन में है, mercury की दशा चल रही है, लेकिन ये जो mercury है moon से ट्वेल्थ अवे है, या moon से एट्थ अवे है, या moon से सिक्स्थ अवे है, तो इस mercury की दशा में आपको फायदे की जगह लॉस हो सकता है। अगर moon से सिक्स्थ अवे हुआ तो कर्जा वर्जा बढ़ेगा, सुख संपत्ति भी रहेगी, इनकम भी आएगी, लेकिन साथ साथ में कर्जा बीमारी भी चलेगी। और अगर moon से एट्थ अवे है तो सारी चीजें तो आपकी बनेंगी, लेकिन उसमें बहुत बड़ा चेंज आ सकता है। और moon से अगर ट्वेल्थ अवे है तो आप सुखी तो होंगे, लेकिन हो सकता है कि अपने जन्म स्थान से कहीं दूर। तो इस तरीके से आप चीजों को चेक कर सकते हो कि कभी भी किसी भी ग्रह की दशा चलती है तो moon से वो कितने अवे जाके प्लेस्ड है और आपका लगन क्या है। अगर लगन के हिसाब से जिस ग्रह की दशा चल रही है वो लगन का फ्रेंड नहीं है, लगन का एनिमी है, आपके लिए मार्केश है आपके लगन के हिसाब से, तो उस पीरियड में आपको लॉस हो सकता है।
सो गाइस, आज मैंने आपको बताया एक ऐसे योग के बारे में जो दिखता तो बहुत अच्छा है लेकिन हकीकत में उसका रिजल्ट कुछ और ही मिलता है। अगर आप भी जानना चाहते हैं किसी ऐसी चीज़ के बारे में तो उसके लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। और अगर आप हमसे बात करना चाहें, कंसल्ट करना चाहें, पर्सनली हमसे मिलना चाहें तो आप हमारी वेबसाइट के थ्रू, हमारे ऐप के थ्रू हमसे मिल भी सकते हैं, बात भी कर सकते हैं और गाइज आप हमसे कंसल्ट भी कर सकते हैं। So guys, take care, love you all and good bye.